कि हैलो एवरिवन स्वागत करते गवर फिर से आप सभी कपनी यूट्यूब चैनल में आज मैं आप सभी के लिए लाई हूं जनमास्टमी स्वेसल मेवा पॉर की रेसिपी देखिए मैं ले लिए बादाम काजू खर्बुजे किगरी गोंद और चिरोंजी जो भी आपके पास मेवा हैं वो सारे मेवा ले लिजी और घी में देखिए यह भी मैंने अच्छे से बून लिए हैं गोल्डन होने तक और यह मैंने ले लिया है पका हुआ नारियल और इसे मैंने पहले घ पीस लूँगी यह देखिए पीस गये हैं इसी तरीके से अपने सारे मेवा में पीस लूँगी और अब इसके बाद में अपना पकावा नारियल जार में डालकर उसको भी इसी तरीके से पीस लूँगी यह देखिए यह देखिए यह हमारा नारेल भी पीस गया है अच्छे से अब यह सारे मेवा मैंने एक साथ मिक्स कर लिया है देखिए कुछ लोग सावत का भी बनाते हैं बट हम पीस कर ही बनाते हैं आब हम एक कड़ाई में 1 कटरी चीनी डाल लेंगे और उसमें आधा गलास पानी डाल लिए और आब इसकी चासनी त्यार कर लेंगी देखिए जब तक होने के बाद अपना समान डालना है तो इस तरीके से बीच-बीच में चैक करते रहेंगे चलिए अब हमारी चासनी तियार हो गए मैं अब यह आपको दिखा देती हूं कि कैसी चासनी आपको तियार करनी है यह देखिए यह इस तरीके से जब इसमें तार बनने लगेगा तो समझे चासनी तियार है यह देखिए यह तार बन गया है अब इसमें हम अपना समान डाल देंगे डाल कर अच्छे से मिक्स कर देंगे देखिए चासनी को हलका सा ठंडा होने के बाद अगर आप डालेंगे तो आपकी बिठाई बिल्कुल भी बिगडेगी नहीं और यह सही से बिल्कुल अच्छे से जम जाएगी और समान डालने के बाद अच्छे से मिक्स करने के बाद भी इसको थोड़ी देर कड़ाई में हलका सा ठंडा कर लीजिए उसके बाद ही ले तो पीस बहुत अच्छी जमेंगे आपकी अब यह देखिए यह टाइट होने लगी है इसमें इसी तरीके से अच्छे से ठंडी करके ताब हम इसको अपनी ठाली में डाल देंगे ठंडी हो गई है तो अब मैं इसे एक ठाली में निकाल लूँगी इस तरीके से अब मैं सारा पेश ठाली में डालने के बाद इसको चम्मच की हेल्प से अच्छे से फैला दूँगी अब यह देखिए मैंने सारा डाल लिया है चम्मच की हेल्प से इसे अच्छे से फैला देंगे देखिए इसमें गी वो अच्छे अच्छा हो जाता है क्योंकि सारे मेव हमारे घीमे ही भुनते हैं और मेवा में खुद भी अपनी एक चिकनाई होती है तो उसके बाद एक कटोरी की हेल्प से आप इसको प्लेइन कर दीजिए इस तरीके से कि यह देखिए और उसके बाद अपनी मन पसंद अनसार आप पीस काट लीजिए जिस शेप की भी आपको पसंद ओ उस तरीकी के आप पीस काट लीजिए और यह हमारी मेवा पाक तेयार है तो आप नवरात्र की विरत में जर्माश्टमी की विरत में या किसी भी विरत में आप इसको बहुत ही आसानी से घर पर बना सकते हैं और यह खाने में बहुत टेस्ट तो आप भी ट्राइ कीजिए और कमेंट बखा कि आपकी मिठाई कैसी बनी और आपको मेरी वीडियो कैसी लगी अगर आपनी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए थैंक्यू सो मच